बात कर लेते हैं यहाँ से अब सोयाबीन की। तो सोयाबीन का दिसंबर वायदा देख रहे हैं हम चौंसठ सौ उनतीस पर कारोबार कर रहा है। छः फीसदी का ऊपरी सर्किट आज सोयाबीन की कीमतों में लगता नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि सोयाबीन, जो सोयाबीन मंडियों में नीचे में 1700 1500 रुपए क्विंटल तक बिकती नजर आ रही थी, अब वही सोयाबीन एक बार फिर से तेजी की ओर अग्रसर हो रही है। सोयाबीन की कीमतों में लगातार अब तेजी बढ़ती नजर आ रही है। आपको बता दें कि इस बार सोपा के द्वारा आंकड़े दिए गए हैं कि सोयाबीन की जो उत्पादन, सोयाबीन का जो प्रोडक्शन है पहले के मुकाबले इस बार ज़्यादा रह सकता है, चौदह फीसदी उत्पादन ज़्यादा रह सकता है। लगभग 119 लाख टन सोयाबीन का उत्पादन मान के चलिए कि इतना सोप, सोपा के द्वारा आंकड़ा दिया गया है सोयाबीन के उत्पादन का। लेकिन मौजूदा साल में हमने बे मानसून में भारी बारिश के चलते सोयाबीन की जो फसलें हैं बड़े पैमाने पर ख़राब भी होते देखी हैं, जिसकी वजह से सोयाबीन का जो उत्पादन है वो कहीं ना कहीं ज़रूर इम्पैक्ट होता हुआ नज़र आएगा। और किसान इस बात के लिए इस, इस बात पर अड़े हुए हैं कि सोयाबीन का जो उत्पादन है इतना देखने को नहीं मिल सकता है। और दूसरा, किसानों को मंडियों में सोयाबीन के दाम अच्छे नहीं मिले थे क्योंकि उन्होंने जो महंगा बीज है वो उसे खरीद कर सोयाबीन की बुआई की थी और मंडियों में MSP का आधा भी रेट उन्हें मिलता नजर आया, जिसकी वजह से किसानों ने सोयाबीन बेचनी अब कम कर दी है या फिर ऐसा भी कर सकते हैं, कह सकते हैं कि धीरे-धीरे बंद कर रहे हैं। मंडियों में शुरुआती दिनों में सोयाबीन की आवकों का प्रेशर देखने को मिला था, लेकिन अब कम कीमत मिलने के चक्कर में किसानों ने सोयाबीन को होल्ड करना शुरू कर दिया है, स्टॉक करना शुरू कर दिया है। किसानों का कहना है कि जब तक उन्हें सोयाबीन का भाव 8000 या 10000 क्विंटल नहीं मिलेगा, जब तक उनकी लागत नहीं निकलेगी, तब तक सोयाबीन को नहीं बेचेंगे, चाहे 5-6 महीने तक का इंतज़ार भी क्यों ना करना पड़े, अगले साल तक भी इंतज़ार क्यों ना करना पड़े, बेचेंगे तभी जब 8000 या 10000 के लेवल्स देखने को मिलेंगे। और वही हम देख भी रहे हैं कि वायदा में जो सोयाबीन नीचे में 5000, 5100, 5200 तक जाती नज़र आई थी, अब वही सोयाबीन ऊपर में 6400 तक जाती नज़र आ रही है। सोयाबीन एक बार फिर से तेजी की ओर जाती नज़र आ रही है। आज वायदा बाजार में सोयाबीन की कीमतों में छह फीसदी का ऊपरी सर्किट भी देखने को मिल चुका है। दरअसल सिर्फ यही कुछ फैक्टर्स नहीं है जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। आ, बात की जाए यहाँ से अगर सोयाबीन की क्रशिंग की, पेराई की, तो वो भी थोड़ी कम ही देखने को मिली है पहले के मुकाबले। अब इसके कुछ रीजंस हैं। पहला रीज़न तो ये है कि एक्सपोर्ट की जो सोयाबीन का जो एक्सपोर्ट है वो नहीं हो रहा है। दूसरा, जो सोया खली सरकार ने जो सोयाबीन मील आयात करने का फैसला लिया तो उसकी वजह से गिरावट तो आई थी, लेकिन उसका जो यूज़ है वो इतना देखने को नहीं मिल रहा है। और मार्केट्स के अंदर सोया खली, जिसको सोयाबीन मील भी कहा जाता है, सोया oil केक भी कहा जाता है, वो मार्केट में अच्छी मात्रा में मौजूद है। फिर भी जो पोल्ट्री इंडस्ट्री है वो तब भी मांग कर रही है कि उसकी जो अवधि है आयात करने की वो बढ़ा दी जाए सोया खली की। अब अगर पोल्ट्री की इतनी ही डिमांड है तो एक क्वेश्चन निकल के सामने आता है, एक सवाल निकल के सामने आता है, अगर पोल्ट्री की इतनी डिमांड है तो जो सोया खली पहले से आयात हो चुकी है, जो आयातित सोया खली है, वो इतने बड़ी मात्रा में मौजूद क्यों है मार्केट markets के अंदर, बाज़ारों के अंदर, उसकी खपत क्यों नहीं हो रही अगर पोल्ट्री इंडस्ट्री की इतनी डिमांड है? पहला सोयाबीन किसानों का ये सवाल आता है। दूसरा ये भी सवाल निकल के सामने आ रहा है कि अगर प्रोडक्शन ज़्यादा है, अब सोपा ने आंकड़े दिए हैं, तो अगर उत्पादन ज़्यादा है और एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है, तब भी सोयाबीन के दाम क्यों बढ़ रहे हैं? क्या इसके अंदर स्पेकुलेशन यानी कि जो सट्टेबाजी है फिर से चालू हो गई है, जैसे कि पोल्ट्री इंडस्ट्री मांग कर रही है कि सोया खली का जो आयात की जो डेट है, जो तिथि है, वो बढ़ा दी जाए और एनसीडीएक्स पर सोयाबीन का जो वायदा बाजार है, जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्टर है, उस पर बैन लगाया जाए, उस पर रोक लगाई जाए, जिसकी वजह से सोयाबीन की जो कीमतें हैं कुछ कम होते नजर आए। अगर सोयाबीन की MSP पर नज़र डालें और मौजूदा दरों पर नज़र डालें तो ऑलमोस्ट डबल ही है, लेकिन किसानों का काफ़ी बड़े पैमाने पर नुकसान भी हुआ है और उनके नुकसान की भरपाई अभी तक नहीं हो पाई है। कैसा भी उनको अभी तक मुआवजा भी नहीं मिला है, जिसकी वजह से जो किसान हैं वो भी होल्ड करके चल रहे हैं। तो ये कुछ सवाल हैं कि मांग है तो मौजूदा सोया खली की खपत क्यों नहीं हो रही है। दूसरा, क्या सोयाबीन की में क्या सोयाबीन के अंदर फिर से सट्टेबाजी ज़्यादा देखने को मिल रही है और इसी सट्टेबाजी के चलते क्या सोयाबीन एक बार फिर से वही लेवल्स दिखला देगी जो अगस्त सितंबर के महीने में दस दस ग्यारह ग्यारह हज़ार के लेवल्स दिखलाए थे वायदा बाज़ारों के अंदर? तो ये कुछ सवाल हैं जिन जिनको लेकर जो इंडस्ट्रियल बॉडीज़ हैं और जो किसान हैं, जो ट्रेडर्स हैं, वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि सोयाबीन में अब एक्चुअल आगे जो रहने वाला है मार्केट वो कैसा रहने वाला है, तेज़ी में रहेगा या फिर मंदी की ओर रहेगा। तो ये कुछ सवाल हैं जिसको लेकर काफ़ी अनिश्चितता का माहौल बनता नज़र आ रहा है। लेकिन ओवरऑल हम देख रहे हैं कि सोयाबीन की कीमतों में अभी तेज़ी देखने को मिल रही है, चाहे सट्टेबाजी के चलते देखने को मिल रही हो या फिर सोयाबीन का स्टॉक करने के चलते। सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट वालों को उनका प्रॉफिट मिल रहा है और किसानों को भी अब अच्छी कीमत मिलनी शुरू हो गई है। और किसानों को अभी भी यही उम्मीद है कि जो सोयाबीन है उनको उनकी कीमत आगे जाके सोयाबीन की और अच्छी मिलती नज़र आ जाए।